कड़वा है मगर कटू सत्त्य है नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब? जी हां दोस्तों आज का ये वीडियो थोड़ा कड़वा होने जा रहा है क्यूंकि आज का वीडियो करेले के ऊपर है आप अपने छट पर किस तरीके से करेले को उगा सकते हैं करेला जिसका अंग्रेजी नाम बिटर गौट या बिटर मेलन है ये सबजी लताओं में होती है और अपने छट पर आप आसानी से जो सबजियां लताओं में होती है उन्हें भी लगा सकते हैं आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने करेले को ग्रो बैग या कोई बकेट में लगाया है और रस्यों के सहरे इनको बढ़ने के लिए हमने छोड़ा है आप दार या बांस के सहरे भी इनको एक जाल नूमा या इनको रास्ता दे इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर बना कर छट के उपर आसानी से करेले को लगा सकते हैं आप देखिए किस तरीके से इन में फूल और कुछ एक बड़े भी हो चुके हैं और कुछ अभी भी थोड़ी सी छोटे हैं करेले को आप आसानी से ग्रो बैग या कोई बड़े से कंटेनर में लगा सकते हैं बांस के सहरे हमने दिबा लताएं हैं उसको जाने का रास्ता मिले क्योंकि आपको पता ही है करेला एक वाइन्स वेजिटेबल है जो लताओं में होती है और करेला कितना गुनकारी है कितना ओसधिय गुन है इसमें यह मुझे कहने की आवश्यक्ता नहीं है तो दोस्तो हम टैरेस गार्डिनिंग के कि आने वाले दिनों में हम आपको बिभिन प्रकार के सब्जियों को जो कि आप अपने छट पर लगा सकते हैं उस तरीके के वीडियो आप तक पहुंचाते रहेंगे इस मिलावटी दुनिया में अगर घर के बने सब्जी घर के उगे सब्जी मिल जाएं तो उससे अम्रित और क्या हो सकता है जी हां दोस्तो हम अपने चट पर बहुत भिरिन प्रकार के सब्जियों को उगाते रहते हैं और आप तक वीडियो के माधियम से पहुंचाते रहते हैं हम अन्य सोचल मेडिया प्लाटफॉर्म जैसे फेस्बूक इस्टाग्राम पर भी हैं हमें आप वहा पुझाद चिए जगाते हैं हमेधा रहते हैं हमेधा के वह जया अभी है और के शचल करते हैं हमेधा रहते हैं ह।